किसी ट्राली को आस तक लोग नहीं लगाते पूरा कंप्लीट बनाता हूं जोडवाला नहीं है तो इसलिए हमने बगेर लिंच पिन वाली यह आटमेटिक के लिए बना दिया और बहुंग निकड़ जाएगा सब्सक्राइब यह डाले के अंदर बेंट दी गया ताकि इसकी आप डालोगे ना तो कहीं से कोई एक भी दाना गिरने का कोई चांस नहीं है जो ट्राली आप सामने देख रहे हैं वो ट्राली इतनी अच्छी क्वालिटी की बनी हुई है भाई मेरा तो मन खुश हो गया इसको देखकर एक नंबर का काम के इतनी टेकनिक मैंने पहली पर द क्लिजाइन है या लॉट लगाने या लगाने इसा या लगाने नहीं है इनकी तेकनीक की आओज हुझ रही नहीं करती है पीक ने में देजाइन जो परने डैम Wellnessा वी बनते हैं मतलब कहुं हो होगा है कि इतने डिजाइन और इतनी टेक्नीक से काम करते हैं और ये खुद काम करते हैं इसलिए गलती के कोई भी गुंजाइशन नहीं है और जो चीज रुपेर वाली है उसको ऐसे फिट किया कि आप उसको खुलो और मुटसा बैग में लेके जाओ उसको रुपेर करवा ल और पेंट की क्वाल्टी की बात करूं तो आप उसमें अपना मुझ देख सकते हैं जैसे गाड़ियों का पेंट होता है इतना शांदर क्वाल्टी का पेंट है और एकदम मजबूत ट्रॉली बहुत ही मजबूत ट्रॉली मैं तो कहता हूं यह बार्थ की नंबर वन ट्रॉल को अपने बना रहे हैं और इसके अलावा यह एक किसान बना गते लिए उसको देखकर ही दूसरे किसान बना रहा है इतनी फेमस हुई वड़ी हैं बाई की ट्रॉलिया काम आप देखना मन्न मन खुश हो जाएगा बाई से बात करते हैं और इहांतक है क्ले क्राली कि आपकर क्यार किया गया है और यह टूल का डखन है जो भी बिलकुल अंदर इसी से कटिंग करके इसी के अंदर वाफ्स लगाए गया ठीक है अलग से पीज नहीं लगाया इसको देख सकते हो आप और कोई भी जोड नहीं है पूरा कंप्लीट ऊपर से नीचे तक साधर है ठीक है कोई बीच में जोड़ा कोई भी वेल्डिंग नहीं किया हुआ और सर इसको अगर कोई लोग लगाना चाहिए भाई तो लोक का सिस्टम भी है इसमें हां जी हां जी सर वो कस्टमर की डिमांड पर होता है अगर बोल दे कि हमें लोग वाड़ा चाहिए तो आज गर गयोंगे इतन यहां फीटिंग होगी जिस समय ट्राली को उठाना उस समय फीटिंग कर लो अगर जिस समय नहीं जुरूर्ट दे तो इसको यहां से उतार दो और इसके अंदर वापस रखते दौर जूरूर्ट के उसको यूज कर सकते हैं यहां लटकती नहीं रहेगी यह तो कस्टमर की ड अगर कोई डई बाई सप्रिंग वाली में क्या सिस्टम होता ही सप्रिंग वाली में बहुत अपने आप उपरूट जाती है उसकी कोई दिक्त नहीं कलको कई जलते में पड़ जाए तो उसमें दिक्तत नहीं आएगी कि वह ड़ी नीचे आ जाएगी ठीक है यह मैनुल है तो आप ट्राली को साफ कर रहे हो पानी से तो पाने अह Early 20 अहाँ से उसलिए इसको खोलो और साफ हो जाएगी कंज देयरो इसके बाद म tới इसका निकलने का कोई साट्रेत है यहां से बतारा पर था इसको तो इसलिए वह ङो भी बेटर चैंस है कि वहाँ से नत्कोला दूर व इस चीज को अपने यहां से फोल्ड किये तो इसका क्या परपजय है यहां से फोल्ड करने का इसका में रहता है कि पहले जैसे कि यहां से डिजाइन चलता था वह उपती बाड़ा उसके अंदर कम से कम 10 किलो लोगा लगता था फिर उसके बाद में ट्रेक्टर की मिटी है कि इसकी से ट्रेंथ वड़ दे ठीक है अकेला फोल्ड नहीं किया डबल कर दिया ताकि इसकी मुद्बूती रहे और कल को 10 साल 20 साल को यहीं पर मिटी पढ़नी है मिटी पढ़ने से गढ़नी तो है चादर कभी तो गड़ेगी इसकी लाइफ है जितनी चलेगी उसके बाद म हमारी टाली कि में यहीए खाशित रहती कि हमारी टाली किसी भी पिक वगेरा के कहीं जोड़ सकते हो आप एक परसेंट भी नहीं बाद देगी सर मारे टाली चाहिए आप जिटない करेंगे कि इसका क्या हमारा यही रिजिन होता है कि उस बनाते समय में यह जाती है बन आपकी तेकनीक है जी सर फिक है ट्राइटर के पिछे जब जाती है तॉली अवाज बिल्कुल नहीं करेगी कस्टमर जो नहीं मानता बिल्कुल भी धक्का करता है उसके साथ इसाब से वह लोक लगा के देते हैं वैसे हम किसी ट्राली को आस्तक लोक नहीं लगाते जो कस्टमर डिमां देख सकते हो भायों कि यहां पर कोई लॉक का सिस्टम नहीं दियो वह इधर नीचे भी देख सकते हो यह इनकी तकनीक है उसना लॉक लगाने का एक मेन परपज जाता है तो खाली होती है आवाज करती है तो उस आवाज से बचने के लिए अपने लॉक लगाते हैं कहीं काम करना छोड़ देते हैं तो पंप से वहां पे चैसी में प्रावलम आ जाती है या फिर यहां से दिक्कत आ आती है तो इन्होंने यहां भी लॉक नहीं लगाए और वहां भी नहीं लगाई इनकी यह तकनीक है कि आप चाहे कितना भी बगाउट राइटर को हमारी ट्राली आवाज नहीं करेगी तो यह एक अलग से फिचर डाला हुए इनोंने के फर्मिया खुद का डिजाइन किया हुए है और इसकी लंबाई रखने का में यही कारण होता है कि इस चद्र की भी मजबूर्ती बनी रहे और स्ट्रेंथ अच्छे से चले ताकि इसके अंदर कोई मोच वगेरा ना आए उसके बाद में सरी यह पाइप लगाई गई गई है चाहिए आप एंडल बोल सकते इसको इसक रहते रहते थे और खराब कर देते ठे ठीका वह वाज करका वाद करते थे इसलिए यह पाइप लगा दी यहां से रसा डाल ओ उपर वाले अनदर से यह सब्सके जबंग करदिया यह चिकल को नर्मे में बोंग वगेरा निकालना होता तो निकड जाता है जब कनक या ज्वन हाँ जी तो यह सारी जाड़ी सर्फ होल्डिंग है एसे नहीं है कि विड के साथ रहेगी जरूरत है तो जाड़ी को रखो नहीं जरूरत है तो जाड़ी उतार के आपके अंदर सामके रखो विड अकेला लगे रहेगा ठीक है अकेला विड भी है और ज्यादा मेंत नहीं है अ जोड़ वाड़े बनाते हैं इसके अंदर फिर ना सरफ बिड़ता नहीं है जैसे कि यह नहीं विट आले है ना तो भी ऐसे एसे एसे लेगा नहीं नहीं तो नहीं तो नहीं दोन पुपों के अंदर यह दिक्कत आती थी कि यहां नट लगाए होते थे वो नट कुस टाइम बाद में जाम हो जाते थे तो वो विड निकलने की दिक्कत आती है यहां कोई ले गया तो निकाल लेता है यह समस्यां आती है इसमें पूरा फिक्स है निटेत है कंप्लीट है अगेला आजमी से निकाल सकता है बाद उसके में सर यह हमने भूनी लगाई गई है यहां पर बनाया गया और यह बूरा राउंड बूरी की बात करते हैं तो जब च्यारों साइड से यह बंद हो गई चैन सक डिए लेंद तो उतरने वाली बोलता है ओधरने वाली भी तů पर देखरों फिर संतर होते हैं उसके बाद निए यह विड़ पर muffin कि यहां भी कोई दिखते नाए नहीं तो कस्टमर इन सरीयों पर रखेगा तो वो पिछे जाड़ी के लगेंगे तो जाड़ी खराब होने का ड्र है इसलिए आम ने बार अलग से लगाई हुए और इसको पुकरने वाला यह एंडर लगाई हुए इस चीज को आप अपनी कि यहां से उपर जगया रह जाती थी उसके अंदर मिट्टी पानी बढ़ता था तो उसकी वजए से गल्नी स्टार्ट होती थी देख सकते हुए तो देख सब्सक्राइब भय वैसे तो पेंट की कवैल्टी इतनी धंदार है कि यहां पर ज्चापता निलग लगाते हैं और उपर लगाते हैं बार देखता हुआ अब अलगوس से बार रहता है वो इसके लेवल में होता है सर वो तो इस पे मिटी खटी है मिटी रुकने कार्म का स्टमर की यह दिक्ट आती है कि यहां से सर गणने लग लिया तो इसको शुदार करती है यह भी पूरे नीचे तक बगेर जोड़ का है सर एक पीस दुलादिया आप पूरी कं करते थी पहला डायला रोपने के लिए यहां किली वगेरा लगाई होती थी तो उसमें कस्टमर की क्या दिक्कत थी कई बार क्या जल्दी होती है खेत में तो मांगे ले गया ट्राली उसने नहीं ज्यान किया यह दर डाला छोड़ दिया और आगे से पंप उठा दिया पंप होत्ततरनाग चीज़ा है इसलिए सरी अटोमेटिक किया गया और इसको अंदर नेट में फॉल्डेबल है कि अगर कल को कोई दिक्कत आए तो इसकी रिपेर हो सके ठीक है और इसको पिछे खींचने से अनलोक हो जाता है ठीक है ऐसे नहीं कि ट्राली खड़ा है कोई बच्च कोई प्राउबल मोति है तो इसको रिपेर करने के लिए क्लिए क्लिक बीच में पूरी को लेके बागने की कहीं बीच में तुम्हीं जूट नहीं है ठीक है उसके बाद में एक भूनी यहां पर आ गई सर बीच में रसा डालने के जिए कि जैसे कि मौसम खराब है गया हो गेरा डाली यह तो फिर पाल डालो तीनों साइड से कवर कर दो लंबे में लेके जाना है जैसे कि अभी जोने के मंडी दूर दूर लगती है जिसलिए दिकत आती कि दो दो चिन तीन ने लग जाते हैं ठीक है यह हमारी फरम नाम आगे दिपां को जंदोरा एगरी वरकस व्रयाम केड़ा जाम का नाम आदी इसके अंदर सर के हैं आमने तीन कबजे दी हो एं और पूरे विडिटी टील के कबजे दी हो एं ताकि इसके अंदर जंग ना काई नहीं करें नहीं कोई चीज नहीं मुद्धे न करने खोड़ना पड़ता है और रोपर वाले कबजे दी। कबजे लगाई यह कोई दिकत वाड़ी बात नहीं उसके बाद में सरी यह किली आगे जैसे इस किली की यह कस्टमर की टिकत रहती थी जैसे कि अभी दान की ट्राली बर लिए और अंदर पिन लगाई हुई है तो जाम बंडी में खाली करनी है तो वह पिन नहीं निकलती है क्य यहां पर आप देख सकते हैं कि अगर अपने इसको यहां तक बर लेंगे तो दोबारा इसको खाली करने के लिए यहां से यह पिन है वो कौन अंदर गुश्क निकाले गए इसलिए यह बार से अपने आप खुड़ेगी इसमें यह वाली सुवीरा दी गई है जो कि बार भी लिए यहां norak कर सकते हैं और बार खड़े खड़े इसको वापिस खोज सकते हैं पेले क्या होता था इसके अंदर संगली डालनी पड़ती थी यहां बूस्ल गाना पड़ता था उससे ट्राली बसती रेती एथी रंग भी खराब होता था और सबसे में प्रोब्लम यही थी क्यां तो वह प्रॉल्म होगी एक सर जैसे कोई मांगे ले जाता है तो वो किलिया बदल देता है निकाल लेता है यह भी समस्या खत्म होगी कई बार क्यों नहीं करती तो यह अगर बार निकलती होती तो फिर तो फ्राब हो देती है ठीक है इसके अंदर इसको फिक्स किया गया कि बार निकले नाट्राली से लग होई ना इसलिए इसकी में आज़ है आप इसारा सीएंसी सर्ट डिजाइन सी किया हो गया है और अंदर जो किली लगाईगी है वो भी इसलिए उसके बाद में साइड डाले प्याजाते हैं तो आप दे सकते हैं यहां पर बुस लगाएगे उपर निचे बीच में पूरी विड्यूटी पाइप दी गई है अच्छा ताकि डाले में कभी कोई पले ना पड़े और को जिक्कत ना ओविसाल भाई को और यह सरी है जिन्दरिपाल सर्य होता है जो मचिनों के अदर शाफ्ट में चलता है वो सर्य लगाए गया लोकल शरीया भीक्राली si же य करेता नहीं है जल्दी से और इसको पूरा क्राद से ट्यार किये हुआ यह जल्दी रिपेर मांगने वाला काम किया हुआ है जैसे एक दिक्ता आती है कि जब इसको खोलते हैं और बंद जरते हैं तो डाल दाल जो नीचे लटकी आता है इसमें यह बिल्कुल फिक्स है तो इसका क्या कार्म है इसका कार्म यह होता है कि वहां जो बुस लगाएगे य है आजकल वह अपने अपनी पसंद होती है करी क्स्टमर की जैसे कि अभी ये पाई वाला सिस्टम चलता है पहले पतिया वाड़ा होता था तो तीन तीन पत्टी पत्ती में प्ले पड़ जाती थि तीट यह लग-अलग होती थे अभी यह पाई पॉर बुस वाला सिस्ट्प यह तो इसके अंदर कोई दिक्कT निया थी पर फिर भी कई कई कस्टिमर बोलते है कि नहीं में पत्य लगवानी है तो यह गा देते हैं पर उसकी इतनी हिकले लिए यह तिक प्रशा डाले के लिए पीछे भी आगे तो यह फटे रहते हैं उसके बाद में जब निकल गया जब नर्मा डालना है तो इस वहां तक रसा डालो और बोंग निकल जाएगा सब्सक्राइब इसके बाद में सर यह डाले के अंदर बेंट दिए गया तकि इसकी मजबूती बढ़े और डाला बहुत कम वेट का है बोड़ा रखा गया है डाला की क्योंकि आज कर अकेला होता है तो इसको डाला खोलना पड़ गया तो उतना बारी डाला अकेला नहीं खोल सकता है इसलिए इसकी मजबूती बढ़ाई गया है क्योंकि इसके अंदर तीन बैंड आ गए और साइड वाले में अलग बैंड है तो आप देख सकते हैं सरी यह दोनों साइड डवल कॉंटर के दिया गया है और उसके अंदर सप्रिंग वाला सिस्टम दिया गया है यहां पर लोक हो गया सर अच्छा और यहां पर नट दिला करो उसके अंदर पीछे बासल दे दो उसके इसालसी सुराक सीध में आने के बाद में यह काम करने लगा तो आप इसको खोल के रिपेर करने पूरी ट्राली लेकर बादे की जिस चीज़ की में जरूरत होती है वो हमने की हुई है घीक्स नहीं की वह उसके बाद में सब्सक्राइब के लिए लिए यह बीकस्टमर की दिमांड थी यह लगाती है अगर वह बाई बोलता है कि हमें पीछे लगाने हैं तो वह भी सर लगाके देते हैं लुग जैसे आप हम आपके मन की इच्छा है आप जैसा modify करवाना चाहते हो ट्राली को उस तरीके से करवा सकते हो बाई ने कुंडे लगा दिये आर्मी वाले इतनी मजबूत है कि आप पीछे अगर कहीं पे ट्राली बैठ जाती है तो पीछे से अगर खींचना चाहो तो कीच सकते हो यह बात नहीं है कि आपकी जो ट्राली है वह यहां से कोई प्रॉब्लम है कि क्योंकि यहां पे किसी पत्ती लगाने की आप देख सकते हैं यहां प्लेट लगाई हुई है इतनी मोटी चार पूती और इसको चैसी से पूरे अच्छी तरह बैल्डिंग किया हुआ है यह वाली कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और पि चीक है और इसके अंदर बार से जल जाता है और सेम इतने वजिन की ट्रॉली आप इच्छे जोड़ सकते हो कोई दिखतवाडी बात नहीं है और जब यह आप इसको मोड़ोगे तो भी नई दीख से मोड़ोगे तो भी जैसे कि ट्रेक्टर का हुख है सेम उसी परकार हमने बनाये गया है ताकि किसी परकार का तीन इंची तक उख इसके अंदर आ जाता है सिक जी नॉर्मल ट्राली के डाइंची उख चलता है वैसे हमने तीन इंची तक इसको बितलब आपने काम चला हूँ काम ने कि है इसको प्रोपर डंसे रेगुलर यूज लेने वाड़ी पीछे फटे चाहिए तो हमने पीछे फटे लगाया है कि दान और कनक वगएरा कोई भी फैसल हो उसमें पल्ली वगएरा नहीं लगाने पड़ती है यह लगे खेत में खाली करना है तो डाला खोल दो यह उपर लगे रहेंगे सर डाला साइड में तो खुल जाएगा अगर आप बंदा चाहिए कि यह लगे हुए और नीचे से डाला खोलना चाहिए तो फिर ज्यादा तर तो साइड में ख़लते हैं अगर उपर भी खोलना हो तो साइड बाड़ा सरिया निकाल के उपर बाड़ी पिननल लगाओ और डाला उपर खोदो कोई दीकत नहीं यह फटे अ में झाला चाहिए तो जारी वाहर डाला लगाती प्रें आंदर शोकर के लार सोकर लगा देती हैं इपर आप चम्ला आप चला जए ना होब से जपरृते करदा कि ओब पर भी तो बाड़े में फिर फमनएक किसी तरफ कोल्स हांorn करत कि चीक है और यह एंडला गया सर यह भी त्यार करवाई है आपने यह क्या फाइदा इसका इसका बहुत जादा है पहले क्या होता है तो नोर्मल ट्रॉलियों हर किसान नहीं लिवाता था अच्छा उसकी वज़े से क्या है या या मिट्टी बगेरा पड़ती रहती थी अंदर ज मिट्टी चिप गई अंदर 20 दिन 30 दिन अगला किसानवाई मिनेत दो मिट्टी तो दोने का टाइम नहीं लगता सीजन की समय में उसके कारण के फिर वह यहां से गलनी स्टार्ट हो जाती थी इसलिए हमनी यह मेट लगा दिये पीछे और इसके पीछे संगली लगा दी ताक है कि लगा यह कस्टमर की दिमांड थी यह में एव काम में काम बाइब यह वे से तबस्टार्यक का अंदर वहुत रहता है पर लेकिन कसमर की डिमांड शी लिए पूरी हरगा घ्राइगा है की आफनि लगा गये सब लेकी जैसे लगा की गुई है ताकि उखड़ने वाली को एडिकत नहीं है पूरी प्लेट लगा देते हैं तो वह नहीं पूरी एडिटी प्लेट लगा गई गई है ठीक है और जो हिस्से है सर वह चार इंची हिस्से है पूरा लंबाई की दिनी है लंबाई स्थावनीं चैसर इसकी और जो हम की बात करें बार तो यह टाटा की सर्दसने ड्सने अंदर होती है वह बैसर फिक है रख वाली अब नहीं है और लोक वाड़ी बात से लगी यह कड़े वाड़े रिम है सर आप खुद लगाते हैं जो कुट्ट तोल के देते हैं खाली सरफ कस्टमर को अपनी डिमांड के अमसार पसंद के अमसार इसमें चादर लगी गई यह आठ गेज की ठीक है और साइड दस है में और इसमें जो लोहाया नीचे कैसिकल हो वो कैसर एमसी का और चादर काटा की है बिड़ बिड़ है बिड़ अंदर लेंगे जाड़ी स्टील की होते है क्योंकि यह में इसके अंदर हमारी मेंट लगती है तो यह रेड़ मेंट समाना आगया ठीक है यह इसका दस जार रुपे अलग से होता है और अगर कोई चाहिए कि मैं अपनी मर्जी का रिम लगा हुआ हुआ है जैसे कई बार क्या होता ह होती है तो वो उसको बेज देता है उसका डाइ इसका खोल लेता है तो वो लेकिए आसकता है उसकी फरी में से इंचार देंगे अ कोई दिक्टवाड़ी बात नहीं है अगर अगर विटिंग में दिक्टा याएगी और इसा लगार रहे हो तो हम इसा चेंज करवा के देंगे अगर पंप में 6 मिने तक कोई दिक्कत आजाए तो हम पंप की बीचे सी 6 मिने की गरंटी जाती है और आप देख सकते हैं इसके अंदर टायर वाले जो टूल है आप देख सकते हैं यहीं कारण होता है कि मिट्टी खड़ जाती है और दणे भी रुख जाते है तो किसान भाई को दिक्कत आती है वो इसलिए आद 6-7 सालों से हमने यह चेंज कर दी हैं 6-7 साल होगे करीब कि इस और वे शाइज की बात करते हैं तो साइज इसका सर निचे से 6 फुट है और उपर से सवाचे फुट है टेप पर ट्राली बनाई गीए ग्यारा फुटी में बारा फुटी जितना काम कर चीए तीक है क्योंकि यह उपर से पूरी ट्राली खुल गई है और लंबाई इसकी ग् इसकी अपने अगर बिट की बात करें तो यह नियुंदे लगाया हुए है कहीं भी सर्सों भी अगर इसमें आप डालोगे ना तो कहीं से कोई एक भी दाना गिरने का कोई चांस नहीं है काकि यह आप तीनों तरफ से देख सकते हूं विल्कुल ओके है अमीद करते हैं दोस् ट्राली कैसे लगी और भाई का नंबर दिये हुए है आपने या आपके किसी रिष्टेदार दोस्त ने ट्राली बनानी हो तो भाई से एक वर संपर्क जरूर करें और वीडियो को जरूर आगे से आगे शेयर कर दें ताकि हर किसान के पाई यह वीडियो पहुंचे और इसक का वो फाइदा उठा सकी दन्यवाद